एपिसोड नंबर फोर्टी की स्टार्टिंग होती है और यांग फेंग चांगवान को ऐसा कहता देख उसे चिल्लाते हुए कहता है, चांगवान, चुप हो जाओ। फिर चांगवान उससे कहता है, क्या तुम मुझसे फिर से लड़ना चाहते हो? वहीं वान भाई चिल्लाते हुए उनसे कहती है, बस बहुत हो गया। यांग फेंग कहता है, वान भाई। फिर वान भाई चांगवान के पास जाकर उसे पीछे पुश करते हुए कहती है, चांगवान, तुम हद से बहुत अधिक हो। और फिर चांगवान वहाँ से निराश होकर जाते हुए कहता है, वान भाई, तुमने सबसे पहले मुझसे झूठ बोला। और वो जाते हुए नेकलेस को वान भाई की तरफ़ फेंकता है और वान भाई उसे कैच करते हुए कहती है, नेकलेस तुम्हारे पास वापस आ गया है। और फिर चांगवन वहाँ से जा चुका होता है और वहीं वान भाई रोते हुए मन में कहती है, चांगवन मैंने तुमसे इसलिए झूठ बोला क्योंकि मुझे डर था कि तुम्हें पता चलेगा कि मैं यांग फेंग के साथ हूँ तो तुम मुझसे नाराज़ हो जाओगे। फिर यांग फेंग उससे कहता है, वान भाई क्या तुम ठीक हो? तब वान भाई अपने आँसू पोंछते हुए कहती है हाँ यांग फेंग मैं ठीक हूँ। यांग फेंग उससे कहता है अच्छा है, लेकिन वान भाई चांगवन तुम्हारे लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। ये सुन वान भाई कहती है, यांग फेंग। तभी यांग फेंग का फ़ोन रिंग होने लगता है और फिर वो फ़ोन उठाता है और बात कर कर कहता है हाँ ठीक है, मुझे पता है। फिर वान भाई उससे कहती है, यांग फेंग, क्या तुम्हें कुछ काम है? यांग फेंग कहता है, ये एक इम्पोर्टेंट काम है, तुम्हें को जल्द से जल्द विदेश जाना होगा। वान भाई कहती है हाँ ठीक है तो चलो मैं तुमको एयरपोर्ट तक छोड़ देती हूँ। फिर यांग फेंग वान भाई के सर पर हाथ रखते हुए कहता है, नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, और वान भाई चाहे तुम चांगवन के साथ हो या ना हो, लेकिन मुझे उम्मीद है कि तुम हमेशा खुश रहोगी। और फिर यांग फेंग वहाँ से जाते हुए उससे कहता है, चलो वान भाई, अब मैं चलता हूँ, मिलता हूँ तुमको बाद में। और वहीं वान भाई उस नेकलेस को देख रोते हुए मन में कहती है, यांग फेंग, मुझे इंकरेज करने के लिए तुम्हारा शुक्रिया, और ये सब मेरी गलती है जो मेरी वजह से चांगवन फिर से गुस्सा हो गया। और फिर सीन शिफ्ट होता और वान भाई सोफे पर बैठकर मन में कह रही होती है, अब तो तीन दिन बीत चुके हैं, चांगवन ने अभी तक मुझसे कांटेक्ट नहीं किया और वो सच में मुझसे बहुत ज़्यादा गुस्सा है, अब मुझे क्या करना चाहिए? और फिर वो पेट पकड़ते हुए कहती है, आ, ये मेरा पेट क्यों दर्द हो रहा है? क्या मैंने कुछ गलत खा लिया है और मैं तो बहुत ही ज़्यादा ठंडी हूँ? फिर वान भाई चांगवन को कॉल लगाती है और कहती है, चांगवन ये मैं हूँ। फिर चांगवन उससे कहता है हाँ लेकिन मैं अभी एक मीटिंग में हूँ, लेकिन तुम्हारी ये आवाज़ इतनी कपकपा क्यों रही है? वान भाई उससे कहती है, कुछ नहीं, मैं ठीक हूँ, बस मुझे थोड़ा दर्द हो रहा है। और तभी उसकी आँखें बंद हो जाती है और उसके हाथ से फ़ोन नीचे गिर जाता है और वहीं चांगवन चिल्ला रहा होता है, वान भाई क्या तुम मुझे सुन पा रही हो? हेलो वान भाई, अरे नहीं। और फिर चांगवन तेज़ी से बाहर की ओर भागता है और वहीं एम्प्लॉय उसे ऐसा भागता देख कहते हैं, प्रेसिडेंट चांगवन क्या हुआ, क्या ये इतनी इंपॉर्टेंट बात है और क्या वर्ल्ड वॉर होने वाली है? फिर दूसरा एम्प्लॉय कहता है, सब खत्म हो गया, कंपनी का कारोबार सब खत्म हो जाएगा। और फिर सीन शिफ्ट होता है और चांगवन घर पहुँच जाता है और वो तेज़ी से गेट खोलता है और चिल्लाते हुए कहता है, वान भाई। और फिर उसकी नज़र वान भाई पे पड़ती है और उसे देख मन में कहता है, अरे नहीं, ये अच्छा नहीं हुआ। फिर वो वान भाई के पास जाता है और उसे हिलाते हुए कहता है, वान भाई होश में आओ, क्या तुम मुझे सुन सकती हो? चलो मैं तुमको सबसे पहले हॉस्पिटल ले चलता हूँ। और फिर चांगवन वान भाई को अपनी गोद में उठा लेता है और तेज़ी से बाहर निकलते हुए मन में कहता है, ओ गॉड प्लीज़ उसे कुछ मत होने देना। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर फोर्टी यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।